Welcome to SSS defence academy. Friends, आज के इस वीडियो सेशंस में फाउंडेशंस मैथ के सीरीज को कंटिन्यू करते हुए new chapter binary number system यानी द्विआधारी अंकन पद्धति को हम लोग फुल डिटेल्स में देखने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए फुल वॉच कर लीजिएगा। मैं आपको जानकारी दिया था कि फाउंडेशंस मैथ के अंतर्गत हम लोग कौन-कौन से चैप्टर को कवर करेंगे। तो मैं number system में first chapter divisors of factor ये पूरा कंप्लीट करा दिया हूँ। आपको एक सेपरेट प्लेलिस्ट मिल जाएगा फाउंडेशंस मैथ के नाम से, तो आप उस प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट कीजिएगा। डिवाइजर्स ऑफ फैक्टर से पहले मैं आप सभी को नंबर्स का इंट्रोडक्शन दिया था, उस चैप्टर को भी क्लियर कर दिया हूं और उस पर आधारित जितने भी प्रीवियस क्वेश्चंस बने हैं उन सभी को कवर किया हूं, तो ज़रूर देखिएगा प्लेलिस्ट को। आज के जो चैप्टर है वो है binary number system. इसमें हम लोग देखेंगे कि किस तरह binary से decimal में कन्वर्ट किया जाता है और decimal से binary में कन्वर्ट किया जाता है। और next chapter Roman number system को मैं डिस्कस करूंगा। इस तरह टोटल चैप्टर जितने भी हैं number system के अंतर्गत वो कंप्लीट कराऊंगा। उसके बाद अर्थमेटिक्स के सभी चैप्टर को कंप्लीट कराऊंगा, फिर उसके बाद एडवांस को कंप्लीट कराऊंगा। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा, ठीक है। पूरा मैथ कंप्लीट करा दूंगा। तो देखिए, binary number system में हमें binary number system से decimal number system में कन्वर्ट करना होता है और decimal से binary में कन्वर्ट करना होता है। अब देखिए, binary number system में, इस number system में बेस आपको दो देखने को मिलता है और डिजिट का उपयोग हम लोग जीरो और एक का, का यूज करते हैं। इसके अलावा और किसी भी डिजिट का उपयोग नहीं होता है। और वही बात करते हैं decimal number system में, इसमें बेस जो होता है दस होता है और इसमें डिजिट का उपयोग होता है जीरो, एक, दो, तीन से लेकर नौ अंक तक, ठीक है। आप लोग ये decimal number system को बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए, ये आप लोग ध्यान से समझिएगा, इस पैटर्न को यदि आप समझ गए तो पूरा binary से decimal और decimal से binary में कन्वर्ट करना आप इजीली सीख जाएंगे। देखिए, किसी भी संख्या को binary number system में बदलने का तरीका, आप क्या कीजिएगा कि पहले दाहिने तरफ से एक लिखिएगा, ठीक है। उसके बाद दोगुना करते हुए बाएं तरफ बाएं तरफ बढ़िएगा। जैसे एक के दुगुना दो हुआ, दो के दुगुना चार हुआ, चार के दुगुना आठ, आठ के दुगुना सोलह, सोलह का दुगुना बत्तीस। इस तरह आप लोग बढ़ते चले जाइएगा बाईं तरफ। दाहिने से बाएं तरफ आपको बढ़ना है दोगुना करते हुए, वहां तक बढ़ना है जहां तक कि आपको ज़रूरत पड़ेगा। अब कहां तक ज़रूरत पड़ेगा मैं अभी आपको प्रश्न के माध्यम से क्लियर करता हूं। जैसे यहाँ पर देखिए, Binary में बदलिए। जो फर्स्ट क्वेश्चन है सोलह, सोलह एक संख्यात्मक मान है, वास्तव में यही decimal number होता है, इसको ही कन्वर्ट करते हैं हम लोग binary number system में। तो कैसे हम लोग करते हैं वो समझ लेते हैं। देखिए पहले हम लोग क्या करते हैं, ऊपर वाले पैटर्न को लागू करते हैं। क्या करेंगे, दाहिने तरफ एक लिखेंगे और उसके बाद दोगुना करते हुए बाएं तरफ बढ़ेंगे और वहां तक बढ़ेंगे जहां तक हमें ज़रूरत पड़ेगा। जैसे इसमें हमें सोलह तक बढ़ना है तो देखिए पहले एक लिखा, उसके बाद दोगुना करते हुए बाएं तरफ बढ़ रहा हूँ, दो लिखा, फिर चार लिखा, फिर आठ लिखा, फिर सोलह लिखा, और हमें सोलह को ही तो कन्वर्ट करना है binary में, यानी द्विआधारी अंकन पद्धति में। तो सोलह है तो सोलह के सामने हमें एक लिखना है, बाकी जो बच गया उसके नीचे हम लोग को क्या लिखना है, जैसे आठ के नीचे जीरो, चार के नीचे जीरो, दो के नीचे जीरो, एक के नीचे जीरो, ठीक है। तो यही आपका हो जाएगा एक और चार जीरो। उसके बाद हम लोग बेस में दो लगा देंगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, binary में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे बत्तीस को अगर binary में कन्वर्ट करना होगा तो बत्तीस के नीचे एक लिखेंगे, बाकी जो इधर बच रहा है उसके नीचे जीरो लिखेंगे, ठीक है, वहीं आपको कन्वर्ट हो जाएगा binary में। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये जो लिस्ट में जो संख्या आपको दिखाई दे रहा है क्या उसी का हम लोग मतलब चेंज कर सकते हैं binary में? तो ऐसा नहीं है, आप किसी भी संख्या को binary में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ पर चौदह है, चौदह है, इसे हम लोग को binary में कन्वर्ट करना है तो ऊपर वाले पैटर्न को लागू करेंगे, पहले एक लिखेंगे, फिर दुगना करेंगे दो, फिर उसके बाद चार हो जाएगा, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, इस तरह हम लोग बढ़ते जाएंगे। लेकिन देखिए चौदह सोलह से पहले आता है ना, तो हम लोग अब देखेंगे कि कौन सोलह से पहले कौन ऐसी संख्या को हम लोग जोड़ेंगे कि चौदह बन जाएगा। तो देखिए आठ और उसके बाद आठ चार बारह और बारह और दो चौदह, यानी आठ चार और दो को जोड़ने पर चौदह बन जा रहा है। तो जिस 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 संख्या को जोड़ने पर चौदह बना है उसके नीचे एक लिखेंगे, बाकी जो बच रहा है उसके नीचे जीरो लिखेंगे, जैसे एक के नीचे जीरो लिखेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा ट्रिपल एक जीरो। और उसके बाद इसे द्विधारी में बदल रहे हैं तो नीचे ये दो बेस में लगा देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी नाइन, सेम ऊपर वाले ही पैटर्न को लागू करेंगे, ऊपर वाले लिस्ट को इस तरह लिखेंगे, ठीक है, एक फिर उसके बाद डबल करते हुए, और देखिए हमें कितना लिखना है, उनचालीस को लिखना है। तो ये देखिए बत्तीस दूना चौंसठ, यानी चौंसठ के ही पहले ही आता है उनचालीस। तो हम लोग देखेंगे कौन कौन संख्या को जोड़ेंगे तो उनचालीस बनेगा, ठीक है। तो देखिए बत्तीस को बत्तीस तो एक होगा, उसके बाद बत्तीस चार छत्तीस, और छत्तीस और छत्तीस दो अड़तीस और अड़तीस और एक उनचालीस, यानी बत्तीस चार दो और एक को जोड़ने पर उनचालीस बन जाएगा। तो जिस जिस संख्या को जोड़ने पर उनचालीस बना है उसके नीचे एक लिखेंगे, बाकी जो रेस्ट बचा है संख्या उसके नीचे जीरो लिख देंगे, सोलह और आठ के नीचे जीरो लिख देंगे। तो यही आपका Binary में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। देख सकते हैं एक डबल जीरो ट्रिपल वन, ठीक है। और नीचे ये बेस में आप दो लगा दीजिएगा बेस में, ताकि आपको समझ में आए कि ये द्विधारी संख्या है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए, कह रहा है 136 को binary में कन्वर्ट करना है। सेम वही पैटर्न लागू कीजिए, दाहिने तरफ से एक लिखेंगे और उसके बाद दुगना करते हुए बाएं तरफ बढ़ेंगे। तो एक लिखा, दो लिखा, फिर चार, फिर आठ, दुगना करते हुए सोलह, बत्तीस, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस और फिर दो सौ छप्पन। तो दो सौ छप्पन के पहले ही ना एक सौ छत्तीस आता है, तो हमें दो सौ छप्पन नहीं लेना है, दो सौ छप्पन के पहले ही देखना है कि कौन कौन सी संख्या को आपस में जोड़ेंगे कि एक सौ छत्तीस बन जाएगा। तो एक सौ अट्ठाईस और आठ को जोड़ लीजिएगा तो एक सौ छत्तीस बन जाएगा। तो जिसके जो जो जोड़ा है हमने जोड़ा है उसके नीचे एक लिखिए, ठीक है। बाकी जो रेस्ट संख्या बचा है उसके नीचे जीरो लगाइए, ठीक है। चौंसठ के नीचे जीरो, बत्तीस के नीचे जीरो, सोलह के नीचे जीरो, फिर इस तरह चार, दो, एक, इन सब के नीचे जीरो। तो ही आपका आंसर हो जाएगा एक ट्रिपल जीरो, एक ट्रिपल जीरो, और इस तरह द्विधारी में बदले हैं तो दो लगा दीजिएगा। तो इस तरह हमने देखा कि किस तरह हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर binary में कन्वर्ट करते हैं कोई भी संख्यात्मक मान मान को, यानी decimal number को किस तरह binary में कन्वर्ट किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे कि binary से हमें किस तरह संख्यात्मक मान में कन्वर्ट करना होता है, मतलब binary से decimal में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है फर्स्ट क्वेश्चन एक डबल जीरो एक डबल जीरो, ये क्या है, binary में है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि binary में एक और जीरो डिजिट का उपयोग होता है। तो सेम वही ऊपर वाला पैटर्न को लागू करेंगे, दाहिने तरफ से एक, उसके बाद दुगुना करते हुए लिखेंगे। तो पहले एक लिखा, फिर दो, फिर चार, फिर आठ, फिर सोलह, फिर बत्तीस। अब हमें देखना है कि एक के नीचे जो भी संख्या है, एक के नीचे जो भी संख्या है उसको आपस में जोड़ देना है। जैसे एक के नीचे बत्तीस है और यहाँ पर एक के नीचे चार है, तो बत्तीस और चार छत्तीस, यही आपका संख्यात्मक मान निकल जाएगा। एक के नीचे जो भी संख्या रहेगा उसको आपको ऐड कर लेना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है एक डबल जीरो एक डबल जीरो एक, ये जो binary number है इसे हम लोग को संख्यात्मक मान यानी decimal में कन्वर्ट करना है। तो सिंपल वही पैटर्न को लागू करेंगे, दाहिने तरफ एक लिखेंगे फिर दुगुना करते हुए बढ़ेंगे। यहाँ पर एक लिखे, फिर इसके दुगुना दो हो जाएगा, फिर उसके बाद दुगुना चार हो जाएगा, फिर उसके दुगुना आठ हो जाएगा, फिर उसका दुगुना सोलह हो जाएगा, फिर दुगुना बत्तीस होगा, बत्तीस दुगुना चौंसठ, इस तरह बढ़ेंगे। अब आप देख रहे होंगे कि मैं नहीं दो लिखा हूँ, नहीं चार लिखा हूँ, नहीं सोलह लिखा हूँ, नहीं बत्तीस लिखा हूँ। इसलिए नहीं लिखा हूँ क्योंकि मैंने ऊपर बताया कि उसी संख्या को लिखना है जिसके एक के नीचे वाले संख्या को लिखना है, ठीक है। तो जो भी एक के नीचे संख्या आएगा उसी को लिखना है, बाकी को नहीं लिखना है। जैसे एक को हम लिख, लोग लिखेंगे, दो को नहीं लिखेंगे, फिर चार को भी नहीं लिखेंगे, फिर आठ को लिखेंगे। क्यों? क्योंकि एक के नीचे संख्या को लिखना ही है। फिर सोलह को नहीं लिखना है, बत्तीस को नहीं लिखेंगे, चौंसठ को लिखेंगे क्योंकि एक के नीचे चौंसठ आ रहा है।
अब जो संख्या यहाँ पर दिख रहा है एक के नीचे, उसको आपस में जोड़ लेंगे तो चौंसठ आठ एक, इस क्या हो जाएगा, चौंसठ आठ कितना हो जाएगा तो बहत्तर हो जाएगा, और बहत्तर एक तिहत्तर आंसर्स हो जाएगा। यही संख्यात्मक मान निकल के आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखिए, अब देखिए हमको वही लिखना है संख्या जिसके नीचे एक आता है, ठीक है। तो एक तो लिखेंगे ही क्योंकि एक के सामने एक आ रहा है, फिर दो को नहीं लिखेंगे, चार को भी नहीं लिखेंगे, आठ को भी नहीं लिखेंगे, सोलह को भी नहीं लिखेंगे, बत्तीस को भी नहीं लिखेंगे, चौंसठ को लिखेंगे क्योंकि चौंसठ के नीचे एक है, तो चौंसठ और एक पैंसठ आपस में जोड़ देंगे, पैंसठ यहाँ पर आंसर निकल के आ जाएगा। ये बहुत ईजी होता है binary से decimal यानी decimal में कन्वर्ट करना या संख्यात्मक मान, दोनों एक ही होता है। अब देखिए यहाँ पर binary से decimal में बदले इस तरह के भी क्वेश्चन दे दिया जाता है। यहाँ पर बेस में दस लिखा जाता है, यानी हमें decimal में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है। तो वही पैटर्न को लागू करेंगे। देखिए जीरो के सामने एक नहीं लिखेंगे, क्यों नहीं लिखेंगे, क्योंकि एक के सामने वाली संख्या को लिखा जाता है, तो एक यहाँ पर नहीं लिखेंगे, दो नहीं लिखेंगे, उसके बाद चार लिखेंगे, चार यहाँ पर मैंने लिख दिया हूँ, ठीक है। तो उसके बाद देखिए आठ नहीं लिखेंगे, उसके बाद सोलह नहीं लिखेंगे, बत्तीस को लिखेंगे क्योंकि इसके नीचे एक है, उसके बाद चौंसठ को भी लिखेंगे क्योंकि इसके नीचे एक है। बस अब जो जो संख्या एक के नीचे है उसको आपस में जोड़ेंगे, तो चौंसठ बत्तीस और चार को जोड़िएगा तो हंड्रेड आ जाएगा, यही decimal में कन्वर्ट हो जाएगा। तो I hope कि आपको binary से decimal में और decimal से binary में कन्वर्ट करना आ गया होगा। अब नेक्स्ट चैप्टर है रोमन नंबर, इसको मैं नेक्स्ट डे करा दूंगा, तो चैनल से जुड़े रहिएगा। सारे मैं जितने भी आपको सिलेबस की जानकारी दिया हूँ foundation maths के अंतर्गत वो सारे कंप्लीट कराऊंगा, और जैसे ही पूरा सेशंस कंप्लीट हो जाएगा मैं अपना खुद का हैंड नोट्स दे दूंगा, आप अपना तैयारी करते रहिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा जय हिंद।